बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आप देख रहे हैं मेरा चैनल Top Class Hobbies। आज मैं आपको बताऊंगा कि एलोवेरा की कितनी किस्में हैं जो खाने में हम लोग इस्तेमाल करते हैं। एलोवेरा के पौधे कुछ इस तरह जो सामने नज़र आ रहे हैं, ये होते हैं, अभी इसको कहते हैं कच्चा एलोवेरा। इस तरह ये देख सकते हैं आपके, इसमें अभी डॉट्स वगैरह आपको नज़र आ रहे हैं। ये अभी पौधा कच्चा है और इसका जेल अभी इतना मज़बूत नहीं हुआ होता कि इसे इस्तेमाल किया जा सके। खाने के लिए या किसी भी इस्तेमाल के लिए एलोवेरा जो है उसका मैच्योर हुआ होना ज़रूरी होता है। उसके पत्ते तीन चार साल के हो चुके हों, उसका जेल पक चुका हो तो वो इस्तेमाल के लिए बेहतर होता है। ये उससे अगली पोजीशन है, इसका पौधा पत्ता आप देख सकते हैं कि उससे कुछ मज़बूत है, यानी कि इसका जेल कुछ मैच्योर हो चुका है। अब एक ये एलोवेरा का पौधा है, इसका आप पत्ता देखें तो ये जर्दी मायल तकरीबन हो चुका है और इसका जेल मज़बूत है। ये पुराना पौधा है, तो इस्तेमाल के लिहाज से ये सबसे बेहतर एलोवेरा का पौधा खाने के लिहाज से हो चुका है। इसका जेल मज़बूत है। जिस तरह मैं आपको अभी काट के दिखाता हूँ कि ये आप देख सकते हैं कि इसका जेल मैंने काटा है तो इसका जो लेसदार मादा है वो कितना ज़्यादा येलो है।
जितना ये ज़्यादा येलो रंग का होगा, उतना ये बेहतर जेल वाला पत्ता कहलाएगा, मैच्योर हो चुका होगा और इसकी खुशबू काफ़ी तेज़ होती है। ये खाने के लिए, बालों में लगाने के लिए या जिस मकसद के लिए भी इस्तेमाल करना है तो इसका इस्तेमाल तीनों पौधों में से बेहतर है। यानी कि इसे हम एक नंबर कह सकते हैं कि ये हर लिहाज से बेहतरीन है। और दूसरा जो दूसरे नंबर पर है, वो भी मैं आपको दिखाता हूँ कि अगर इसका पत्ता काटा जाए तो इसकी रंगत कैसी होगी। ये हमारा दूसरे नंबर का पौधा है। इसका जेल आप देख रहे हैं कि इतना ज़्यादा पीला मादा इसमें से नहीं निकला। ये दूसरे नंबर का जेल है और ये खाने में या किसी भी इस्तेमाल में इतना ज़्यादा बेहतर नहीं है। ये जो पत्ता है, ये एक तो काफ़ी पुराना है, दूसरा ये धूप में रहकर काफ़ी मज़बूत इसका जेल जिसे गाढ़ा कहते हैं, गहरा हो गया हुआ है, थिक हो गया हुआ है। ये एक नंबर पे आ जाएगा, ये दो नंबर पे आ जाएगा। इससे भी ज़्यादा जो हम देखेंगे कि बाज़ ऐसे हैं कि जिनका रंग भी हल्का है, जैसे मैंने आपको दिखाया कि ये वाला है, इसके डॉट्स वगैरह आपको नज़र आ रहे हैं, वाइट डॉट्स। ये ये हमारा तीसरे नंबर पर पौधा बन जाएगा।
इसका रंग भी उससे पहले वाले से देखने में सरसब्ज़ ज़्यादा है, लेकिन इसका जेल अभी इतना मज़बूत नहीं है। खाने के लिहाज से ये एक नंबर पे है, या जिस भी मकसद के लिए इस्तेमाल करना है तो ये जेल बेहतरीन है। ये दूसरे नंबर पे आ गया है। इसमें आपको वो निशानात वगैरह नज़र नहीं आ रहे और ये पिलाहट में ज़्यादा है। ये उससे बेहतर है कुछ रंगत में सब्ज़ तो है, लेकिन खाने में इतना अच्छा नहीं। और ये तीसरे नंबर पर है, जिसमें आपको ये डॉट्स वगैरह तो नज़र आ रहे हैं। असल में ये ग्रो अभी कर रहा है, अभी इसने बनना है, मैच्योर होना है। और ये इतना ज़्यादा खाने के लिहाज से बेहतर नहीं है। जितना पुराना जेल होगा, पत्ते की उम्र, पौधे की उम्र ज़्यादा होगी, उतना ही इस्तेमाल में बेहतर होगा। एलोवेरा के जहाँ बहुत से फ़वाद हैं, वो हम लोग काफ़ी जान चुके हैं कि ये एंटीसेप्टिक भी है, एंटीबायोटिक भी है। ज़ख्मों, अगर कोई किसी जगह ज़ख़म हो जाए तो हम इसे उस ज़ख़म के ऊपर भी लगा सकते हैं। अगर कोई अंदरूनी बीमारियाँ हैं तो हम इसे खाने में भी इस्तेमाल कर सकते हैं कि ये दवाई के तौर पर खाया भी जा सकता है और ज़ख्मों के ऊपर लगाया भी जा सकता है। इंसानों में, जानवरों में काफ़ी इस्तेमाल होता है। बाज़ लोग इसे मुर्गियों को इस्तेमाल करवाते हैं। बाज़ मिनरल वाटर वाले अपने पानी के प्लांट्स में ये काफ़ी सारा इस्तेमाल करते हैं, जो हम पानी का पीने का इस्तेमाल करते हैं, उसमें भी डालते हैं। और दूसरे बड़े जानवरों को भी इस्तेमाल करवाया जाता है। बालों में लोग लगाते हैं, चेहरे पे लगाते हैं, यानी कि इसके बहुत से फ़वाद हैं। लेकिन बेहतरीन फ़ायदा वही एलोवेरा देता है जो मैच्योर हुआ हो, जिसका जेल पुराना हो गया हो और उसकी खुशबू तेज़ हो गई हो, येलो रंग हो, उसके मादे का जो जेल निकलता है तो वो बेहतरीन जेल कहलाएगा। उम्मीद है कि आप लोगों को ये मालूमात अच्छी लगेंगी और फ़ायदा देंगी। आप देख रहे हैं मेरा चैनल Top Class Hobbies। अगर अच्छा लगे तो सब सब्सक्राइब कर दिया करें और लाइक भी करें। ओके, अल्लाह हाफिज़।